दोस्तों ntpc के शेयर ने एक आज नया इतिहास रच दिया, बिल्कुल फ्रेश हाई बना के ऑल टाइम, लेकिन उसके बाद में आई प्रॉफिट बुकिंग। तो ये जो तेजी बन रही है इसके पीछे वजह ntpc green energy का आईपीओ। इस आईपीओ ने बहुत ज़्यादा पॉजिटिव माहौल बना हुआ है, लग रहा है कि ये आते ही धमाका कर सकता है। लेकिन क्या इसमें हमारी संभावना है कि ये आईपीओ हमें लग जाएगा? तो इसके लिए कुछ रास्ते हैं जिसको अगर अपनाते हैं तो आपको ज़्यादा चांस हो जाता है आईपीओ लगने का। तो उसको समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि प्रॉफिट दुगना होने की संभावना तो पूरी तरह से बनी हुई है और काफ़ी अच्छा सेक्टर है। यहाँ पे एक और बड़ा आईपीओ आने जा रहा है हुंडई का, इंडिया का सबसे बड़ा आईपीओ, एलआईसी से भी बड़ा आईपीओ। क्या हुंडई के आईपीओ में निवेश करना चाहिए, उसको भी समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। क्या हुंडई का आईपीओ खुलते ही निवेश को डबल करेगा या फिर एलआईसी जैसा नुकसान हो सकता है, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले ntpc के कारोबार की बात कर लें तो देख सकते हो कि स्टॉक इस समय 431 के आसपास है, जहाँ पे 1.01% की गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन इस गिरावट के पहले इसने एक आज नया इतिहास रच दिया है, 437 का हाई बना के। ये इसका ऑल टाइम हाई है और देख सकते हो कि ऊपर के लेवल से आ गई है प्रॉफिट बुकिंग, क्योंकि पिछले दिनों स्टॉक लगातार दौड़ा है और अब प्रॉफिट बुकिंग तो लाजमी है जो आ चुकी है। थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग होगी, उसके बाद स्टॉक फिर दौड़ना शुरू हो जाएगा, क्योंकि इसके पीछे सबसे बड़ी वजह गोल्डमैन सैक्स, जिन्होंने ntpc को लेकर काफ़ी पॉजिटिव बातें कही है और वो बहुत ज़्यादा बुलिश है। उनके हिसाब से ntpc का जो ग्रीन एनर्जी का आईपीओ आने जा रहा है, यह आने वाले समय इनको और मजबूती प्रदान करेगा। और आप देख सकते हो कि उन्होंने बाइक की रिकमेंडेशन किया है, इसके टारगेट को बढ़ा दिया है। यहाँ पे गोल्डमैन सैक्स ने इसका 430 का टारगेट दिया है। वैसे ये टारगेट आज ही ब्रेक हो गया। तो सबसे जो बड़ी बात है कि इस समय जो ntpc का जो ये आईपीओ आने जा रहा है, जिसके माध्यम से ग्रीन एनर्जी सेक्टर में अपने कारोबार को कंपनी तेज़ी से और बढ़ा पाएगी, उसको लेकर यहाँ पे गोल्डमैन सैक्स बुलिश है और वो ntpc में भी निवेश की सलाह दे रहे हैं। साथ में आईपीओ में भी अप्लाई करने की संभावना बन रही है, क्योंकि आईपीओ वाकई में बहुत शानदार है। एक महारत्न कंपनी आईपीओ लेके आ रही है और देख सकते हो इससे पहले इरेडा का आया था आईपीओ जो बहुत ही बेहतर रिटर्न दे चुका है। अब क्या आईपीओ में अलॉटमेंट होगा कि नहीं, तो यहाँ पे देख सकते हो कि अलॉटमेंट पाने के लिए ये देखो कि आप देखो न्यूज़ एटीन की तरफ से जो रिपोर्ट जारी की उसमें कहा गया है कि आपको एक अकाउंट में दो एप्लीकेशन लगानी चाहिए। तो कंपनी यहाँ पे टेन थाउजेंड करोड़ की फंड रेजिंग करने जा रही है, सेबी की तरफ से अप्रूवल मिल चुका है और जैसे कि हमने कल ही वीडियो में डिस्कस किया कि नवंबर के पहले सप्ताह में ही आईपीओ आ सकता है। अब लोगों को आईपीओ नहीं लगता क्योंकि बहुत कई गुना सब्सक्राइब होता है, ऐसे में चांस कम हो जाते हैं। तो इसीलिए आपको ये देखना चाहिए कि आईपीओ लगने की संभावना क्या है।
फिलहाल ये सरकारी दूसरा आईपीओ सबसे बड़ा बन गया एलआईसी के बाद। एलआईसी का इक्कीस हज़ार करोड़ का आईपीओ था और ये अब दस हज़ार करोड़ का आईपीओ फिर से लाने वाली एक सरकारी कंपनी। और काफ़ी लोगों के बीच में इसका अभी समझ चर्चा चल रही है। लोग चाहते हैं कि इसमें निवेश करें, लेकिन अलॉटमेंट कैसे मिले ये भी सबके लिए चिंता की विषय है। फिलहाल इसकी अभी डेट फाइनल नहीं हुई है, लेकिन ये बात है कि ये नवंबर के पहले सप्ताह में आ जाएगा, ऐसी संभावना बनी हुई है। तो आईपीओ में निवेश से पहले आपको price band, opening date, closing date का भी ध्यान रखना होगा। अभी वो उसकी अनाउंसमेंट नहीं हुई है। यहाँ पे अब देख सकते हो कि इतना हाइप क्रिएट हो चुका है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा तेज़ी से सब्सक्राइब होने की संभावना बनी, कई गुना सब्सक्राइब होगा। तो लोगों को ये भी है कि क्या वो हमारे को आईपीओ लगेगा या नहीं लगेगा। तो इसके लिए आपके पास दो रास्ते हैं। आप एक आईपीओ के अंदर अलग-अलग दो कोटे में भी अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास ये ऑप्शन है कि आप डायरेक्ट रिटेल कोटे में भी निवेश कर सकते हैं और इसके अलावा आप यहाँ पे शेयर होल्डर जो कोटा है उसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको ntpc के शेयर खरीदने होंगे। चाहे आप एक ही शेयर इस समय खरीद ले तो आप एलिजिबल हो जाएंगे ntpc के शेयर होल्डर कोटे के लिए। तो आप अप्लाई कर सकते हैं अपने डीमैट अकाउंट से शेयर होल्डर कोटा से, और दूसरा आपके पास ऑप्शन होगी जनरल कोटा से, जहां पर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दो जगह पे आपको चांस मिल जाएगा। तो वहाँ पे अप्लाई दोनों जगह पे होगी तो आपको ये ज़्यादा चांसेज है कि जल्द से जल्द आपको हो सकता है कहीं ना कहीं तो आपका लग ही जाए। तो आपके पास दो एप्लीकेशन लगाने का मौका है। आप आईपीओ जनरल कोटा से भी लगा सकते हैं और शेयर होल्डर कोटा से भी लगा सकते हैं। इसके लिए आपको अभी शेयर खरीद लेना चाहिए ntpc का। तो ntpc 2022 में इस कंपनी की स्थापना की गई है। ग्रीन एनर्जी सेक्टर को सपोर्ट देने के लिए कंपनी बनाई गई है। ntpc की ये सब्सिडीज कंपनी है और इसकी परिचालन क्षमता देखें तो करीब 3071 मेगावाट सोलर प्रोजेक्ट है और 100 मेगावाट के विंड प्रोजेक्ट की है। और कंपनी 2032 तक 60 गीगावाट की कैपेसिटी को जोड़ने की लक्ष्य लेके आगे बढ़ रही है। अभी इन्होंने रिसेंटली ही 1160 मेगावाट की एक बड़ा प्रोजेक्ट इन्होंने सुजलॉन को दिया है टेंडर के माध्यम से, यानी इनकी क्षमता और तेज़ी से बढ़ेगी। इंडिया की टॉप टेन रिन्यूएबल एनर्जी कंपनियों में से एक है ये, और देख सकते हो कि इस काफ़ी मजबूती से इसका कारोबार बढ़ रहा है। यहाँ पे अलग-अलग राज्यों में करीब सैंतीस सोलर और नौ विंड प्रोजेक्ट इनके पास है और फिफ्टीन ऑफ टेकर है इनके पास। ntpc एक महारत्न कंपनी और उसका साथ है तो ये वाकई में आने वाले समय बेहतर करने की उम्मीद है। कंपनी की अच्छी क्रेडिट रेटिंग के कारण इसकी जो पूंजी लागत है कम है, जिससे उसे ज़्यादा प्रॉफिट होता है। मतलब ntpc green energy कम पैसे में बेहतर काम करने के लिए जानी जाती है। बढ़ता हुआ रिवेन्यू कंपनी का राजस्व लगातार बढ़ा रहा है। इसकी भविष्य की योजनाओं को भी हम देख रहे हैं तो वो काफ़ी आकर्षित करने वाली है।
कंपनी आईपीओ के माध्यम से अपना जो कर्ज है वो कम करने जा रही है, करीब 75% जो राशि है वो उसका कर्ज घटाने में इस्तेमाल करेगी और बाकी जो 25% राशि है वो अपने कॉर्पोरेट उद्देश्यों को पूरा करने के लिए करेगी। तो बिल्कुल ये अच्छा मौका है, आप इसमें दाव लगा सकते हैं। एक और बड़ा आईपीओ आने जा रहा है और वो है हुंडई मोटर्स का। ये इंडिया का सबसे बड़ा आईपीओ होने जा रहा है। इससे पहले एलआईसी का इक्कीस हज़ार करोड़ का आईपीओ आया था, उसको अब पीछे छोड़ के हुंडई मोटर पच्चीस हज़ार करोड़ का आईपीओ लाने जा रहा है। सेबी की तरफ से इनको अप्रूवल मिल चुका है और जल्द ही बाज़ार में यहाँ पे आपको लिस्ट होता हुआ दिखाई देगा हुंडई मोटर्स। तो आईपीओ के माध्यम से करीब तीन अरब डॉलर यानी पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए की रकम जुटाने की यहाँ पे योजना बनाई गई है। इससे कंपनी की वैल्यूएशन करीब 18 बिलियन डॉलर या लगभग 1.5 लाख करोड़ तक पहुँच जाएगी। अब तक मई 2022 में लॉन्च किया गया एलआईसी का आईपीओ इक्कीस हज़ार आठ करोड़ रुपए के आसपास था और अब देख सकते हो कि हुंडई मोटर जो दक्षिण कोरिया की पेरेंट कंपनी हुंडई का आ, ये सब्सिडीज कंपनी है और अब देख सकते हो कि ये इसमें आप देखें तो कोरियाई कंपनी अपनी 142 मिलियन शेयरों का यानी 17.5% की हिस्सेदारी जो है उसको बेचने जा रही है। तो हुंडई के लिए अगर आप देखें तो अमेरिका दक्षिण कोरिया के बाद तीसरा ग्लोबल लेवल पर सबसे बड़ा मार्केट है और काफ़ी तेज़ी से इनके व्हीकल बिक रहे हैं। आप देख सकते हो कि मार्केट में इनकी पोजीशन बहुत बेहतर है। 1996 में भारत में एंट्री की थी कंपनी ने और आप देख सकते हो उसके बाद में इन्होंने काफ़ी बेहतर किया है। यहाँ पे देखिए इसकी जो जनरल मोटर्स की ऑटोमेकर्स कंपनियों के साथ में इनकी फोर्ड वगैरह कंपनियों के साथ टक्कर थी, तो उन सबको टक्कर देते हुए इन्होंने अपनी पोजीशन आगे बढ़ाई और देख सकते हो कि 2015 में इन्होंने पहली एसयूवी लॉन्च की थी, तो काफ़ी पॉपुलर रही और देख सकते हो कि मार्केट में टिक गए और तेज़ी से अपने कारोबार को बढ़ाते हुए अपनी हिस्सेदारी को इन्होंने तेज़ी से आगे किया। तो फिलहाल भारत की दूसरी सबसे बड़ी ऑटोमेकर कंपनी बन चुकी है और ये कार मेकर कंपनी 28 साल से टिके रहना बड़ी बात हो जाती है। तो दूसरी जो कंपनी है जैसे कि फोर्ड और सेवरेले जैसी कंपनियां भारत में आके चली गई, लेकिन इस कंपनी ने अपना झंडा गाड़ा और देख सकते हो मजबूती से अपने कारोबार को आगे बढ़ाना शुरू किया और अब बड़ा एक आईपीओ लाने जा रही है, इतिहास का सबसे बड़ा आईपीओ इंडिया का। तो बिल्कुल सक्सेस होगा आईपीओ और इसमें आपको निवेश करना चाहिए। आने वाले समय इसके लिए संभावना काफ़ी पॉजिटिव है। भले ही एलआईसी का जो बड़ा आईपीओ था उसने लोगों को मायूस किया, लेकिन हुंडई से बहुत ज़्यादा उम्मीद है और इसीलिए यहाँ पे अप्लाई के बारे में आपको सोचना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.